नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब आइए हम वेग समय आलेख पर आधारित कुछ प्रश्नों का हल करें। तो यहाँ पे जो हमें प्रश्न दिया गया है, इसमें कहा गया है, दो गाड़ियाँ ए और बी का वेग समय आलेख दिया गया है। यह दोनों गाड़ियाँ एक ही जगह से चलना शुरू करती हैं और एक ही रैखिक सड़क पर एक ही दिशा में जाती हैं, जैसे कि आलेख में दिया गया है। परिकलित कीजिए कि गाड़ी ए का त्वरण क्या है। तो बहुत ज़रूरी यहाँ पे हमारे पास एक शब्द आ गया है, जो कि है त्वरण। अब आप एक बार सोचिए कि अगर हमारे पास वेग समय आलेख है तो हम त्वरण कैसे निकालते हैं? तो अगर आपका उत्तर है कि त्वरण निकालने के लिए हमें ढलान निकालनी पड़ेगी तो आप एकदम सही दिशा में जा रहे हैं। तो हमें क्या करना है कि भाग ए को हल करने के लिए, जिसमें गाड़ी ए का त्वरण पूछा गया है, हमें ये जो रेखा है, इसकी ढलान निकालनी पड़ेगी। तो आइए देखते हैं इसे कैसे हल करेंगे। तो गाड़ी ए के लिए जो हमारे पास ये दिया गया है, एक आप देख सकते हैं कि रैखिक रूप में एक आलेख है, इसकी गति को दर्शाता हुआ। अब हमें इसका त्वरण निकालना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि थोड़ा सा यहाँ पे संदेह हो रहा है कि ये ए और बी क्या है और ये कार और ये और ये कार बी है। तो मैं आपको बता दूँ कि ये जो पीली रेखा से बनाया गया आलेख है, ये कार बी है। ये जो हरी रेखा से बनाया गया आलेख है, ये कार ए का आलेख है और इस पे हमने दो बिंदु ले लिए हैं जिसकी मदद से हम ढलान निकालेंगे। तो अगर हमारे पास कोई एक सीधी रेखा है तो उस रेखा की ढलान निकालने का क्या तरीका है कि आप रेखा पे दो बिंदु ले लीजिए।
और दो बिंदुओं को x1, y1 और x2, y2 कह लीजिए। और जब आप इनके y2 और y1 के बीच का अंतर लेंगे और x2 और x1 के बीच का अंतर लेंगे और इन दोनों का भागफल निकालेंगे तो आपको ढलान मिल जाएगी। तो एक बिंदु हम मान लेते हैं कि ये वाली है, जो कि मैंने यहाँ पे नारंगी रंग से निरूपित करी, और अगर मैं इसके आपके सामने निर्देशांक लिखूं तो क्या हो जाएंगे, x निर्देशांक हो गया छह, y निर्देशांक हो गया साठ। इसी प्रकार से ये जो दूसरी बिंदु है इसका x निर्देशांक हो गया दो, y निर्देशांक हो गया बीस। तो हमारे पास आ गया साठ माइनस बीस बटे छह माइनस दो, यानी कि चालीस बटे चार, यानी कि दस। और आपको पता ही है कि अगर हम त्वरण की बात कर रहे हैं तो इसकी मात्रक क्या हो जाएगा, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, क्योंकि वेग मीटर प्रति सेकंड में है और समय हमें सेकंड में दिया गया है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे बात कर रहे हैं गाड़ी बी का त्वरण दो सेकंड से चार सेकंड के बीच। बहुत ही जरूरी बिंदु है ये, इस बात को जरा ध्यान दीजिए कि अगर आप बी गाड़ी का जो रैखिक आलेख है उस पर देखेंगे तो आपको वो सीधी एक सरल रेखा ना मिलकर के दो रेखाओं का युग्म मिल रहा है। मतलब यहाँ बिंदु से ये ए तक, यानी कि डी बिंदु से ए बिंदु तक एक रेखा है और ए बिंदु से बी बिंदु तक दूसरी रेखा है। आशय ये हुआ कि अगर हम कार बी की बात करें तो पहले कार बी का कुछ त्वरण है और उसके बाद ये कार जो है वो एक समान वेग पर ही चल रही है। इस वजह से प्रश्न में हमको बिल्कुल सटीक तरीके से बिल्कुल बता दिया गया है कि किन दो क्षणों के बीच में हमें इस गाड़ी का त्वरण निकालना है। तो अगर मैं दो सेकंड वाला बिंदु लूं तो इसके निर्देशांक हमारे पास आ जाएंगे दो कॉमा बीस, और अगर मैं चार सेकंड वाला बिंदु लूं तो इसके निर्देशांक आ जाएंगे हमारे पास चार कॉमा साठ। अब हम ऐसा करते हैं कि ढलान निकाल लेते हैं, और क्योंकि हमें ये दोनों बिंदु पता है तो ढलान से ही हमारे पास इन दोनों बिंदुओं के बीच का त्वरण आ जाएगा। तो साठ माइनस बीस बटे चार माइनस दो, y two minus y one बटे x two minus x one. Y two कितना है, साठ है, वाई वन बीस है, एक्स टू चार है और एक्स वन दो है। आप जब इसे हल करेंगे तो चालीस बटा दो आ जाएगा, जो कि होगा बीस मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, अब क्या कह रहे हैं, उस क्षण की बात बताइए, उस क्षण को इस वेग से, वेग समय ग्राफ से देख के बताइए जब दोनों का वेग बराबर हो। तो बता सकते हैं आप ऐसा कौन सा क्षण है जब दोनों का वेग बराबर हो?
तो जैसे कि हम यहाँ से चलें तो हमें हरा वाला जो आलेख है और जो पीला वाला आलेख है, वो एक इस बिंदु पर एक दूसरे को पार करता हुआ नज़र आ रहा है। यानी कि अगर हम दो सेकंड पे देखें तो दोनों ही गाड़ियों का वेग 20 मीटर प्रति सेकंड है। तो दो सेकंड पर दोनों ही गाड़ियों का वेग 20 मीटर प्रति सेकंड है। इसके आगे देखते हैं, क्या हमारे पास कोई और ऐसा बिंदु है जिसपे ये दोनों पार कर रहे हैं? जी हाँ, फिर से अगर हम छह सेकंड पे देखें तो छह सेकंड पर दोनों ही कारों का वेग 60 मीटर प्रति सेकंड है। 60 मीटर प्रति सेकंड है। देखिए यहाँ पे त्वरण की बात हम नहीं कर रहे हैं। अगर त्वरण होगा तो ये जो हमारे पास दूसरी कार बी है, इसका त्वरण शून्य हो गया, मगर कार ए का त्वरण जो है वो समान है। मगर यहाँ पे किसकी बात की गई है? गाड़ियों का वेग बराबर हो। तो दो ऐसे क्षण हैं जब गाड़ियों का वेग बराबर है। इसके बाद अगर हम चौथे भाग पे आ जाएँ तो देखिए चौथा भाग हमसे क्या कह रहा है। दोनों में से कौन सी गाड़ी आठ सेकंड के बाद आगे है और कितना आगे है? तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं आठ सेकंड को देखूँ तो आठ सेकंड पर ये जो गाड़ी ए है वो 80 मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रही है और जो गाड़ी बी है वो 60 मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रही है। परंतु ये बताने के लिए कि दोनों में से कौन सी गाड़ी आगे है और कितना आगे है, हमें क्या निकालना चाहिए? तय की गई दूरी। तो हम क्या करेंगे कि दूरी निकाल लेंगे जो कि ए ने पार करी और दूरी निकाल लेंगे जो कि बी ने पार करी और देखेंगे कि इन दोनों में से किसकी दूरी कम या ज़्यादा है। तो मैं आपको एक बार पुनः बता दूँ कि अगर आपको ये देखना है कि एक दिए गए समय अंतराल में किसी गाड़ी ने कितनी दूरी तय करी तो आप ये देखिए कि उसका जो आलेख दिया गया है उसके अंदर का उतने समय अंतराल के लिए क्षेत्रफल कितना है। जैसे कि अगर हम बात करें कि ए गाड़ी ने आठ सेकंड तक कितनी दूरी तय करी तो आप शून्य से लेकर के आठ सेकंड के बीच में जो भी इसका आलेख है उसके अंदर का जो क्षेत्रफल है वो ज्ञात कीजिए। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर हम गाड़ी ए की बात करें तो इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें ये त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा, जो कि हो जाएगा आधा गुना आधार गुना ऊंचाई। तो अगर हम आधार लें तो वो आठ सेकंड की बात की गई है और ऊंचाई अगर हम देखें यहाँ पे जो कि वेग है यानी कि 80 मीटर प्रति सेकंड तक पहुँचा है। तो अगर हम इसे हल करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा कि 320 मीटर की दूरी जो है वो इसने तय करी है। इसके बाद हम बात करते हैं बी गाड़ी की। और अगर मैं आपको बी गाड़ी के लिए दिखाऊं तो देखिए बी गाड़ी जो है वो शून्य सेकंड पर तो चली नहीं, एक सेकंड पर चली। तो आपके पास जो इसके लिए एक क्षेत्रफल बन रहा है ये किस प्रकार का है? ये समलंब के रूप में आकृति आ रही है जिसका हमें क्षेत्रफल निकालना होगा। और समलंब का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र क्या होता है? आधा गुना जो समांतर रेखाएं हैं इनकी लंबाई का योग, तो नीचे वाली समांतर रेखा हो गई सात और ऊपर वाली समांतर रेखा हो गई चार, और गुना इनके बीच की लंबवत दूरी यानी कि साठ। मैं फिर से पुनः दोहराऊं, कौन सी हुई लंबवत दूरी? ये लंबवत दूरी हो गई ए बी और सी डी के बीच की, और ए बी की जो लंबाई है वो हो गई चार मात्रक और सी डी के बीच की लंबाई हो गई सात मात्रक। तो जब हम इसे हल करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ग्यारह गुना तीस जो कि हो जाएगा तीन सौ तीस मीटर। अब देखिए बहुत ही रोचक मोड़ पे हम पहुंच चुके हैं कि अगर हम यहाँ पे दोनों के आलेख के अंदर का क्षेत्रफल देखें तो वास्तविक सी बात है कि हमें ऐसा लग रहा है कि कार ए द्वारा ज्यादा वेग है तो ज्यादा दूरी तय की गई होगी, मगर जब हमने इसकी परिकलना करी तो आप देखिए कार ए द्वारा दूरी जो है वो 320 ही है और कार बी द्वारा तय की गई दूरी 330 है। तो उत्तर क्या हो जाएगा कि कार बी ने ज्यादा दूरी तय करी और कितनी? 10 मीटर। तो आप लिखेंगे कार बी ने 10 मीटर दूरी कार ए से ज्यादा तय करी है। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न था और ये प्रश्न किस पर आधारित था? वेग समय ग्राफ को पढ़ करके उसको समझ करके अलग-अलग भौतिक राशियों की गणना करने पे आधारित था।